गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, आज की अपनी जो क्लास है इसमें बात करेंगे अपनी भूगोल की जो फर्स्ट बुक है, अपने मानव भूगोल के मूल सिद्धांत। इस बुक का अपना जो दसवां चैप्टर है Maanav Basti, इसके अपने उन क्वेश्चनों की चर्चा करेंगे जो आपकी बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसमें भैया जो भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उनमें से 50% क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो आपकी बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और बाकी क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अपने भैया प्रश्नों की चर्चा करते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न है वो आपके सामने है, स्क्रीन पे ये रहा। मेगा सिटी की जनसंख्या होती है, मेगा सिटी की जनसंख्या होती है कितनी होती है भैया? देखो इनका आंसर जो है, हालांकि मैं सभी क्वेश्चन के आपको आंसर बताऊंगा, लेकिन जैसे ही मैं आपके सामने क्वेश्चन को प्रेजेंट करूं तो आप अपने मन में खुद एक बार आंसर सोचो कि इसका क्या उत्तर होगा। फिर जब मैं आपको आंसर बताऊं तो फिर मिलान करो कि आपका सही हुआ है या गलत हुआ है। इससे भी भैया ऐसा करने से क्या होता है कि जब भी फिर अपने पास में ऐसा क्वेश्चन अपने सामने आता है तो वो अपने को आसानी से याद आ जाता है। तो स्टार्ट करते हैं भैया। पहला क्वेश्चन है अपनी मेगा सिटी की जनसंख्या होती है एक करोड़, एक करोड़ से कम, एक करोड़ से अधिक, दस लाख से अधिक। तो भैया मेगा सिटी की जो जनसंख्या होती है वो कितनी होती है? एक करोड़ से अधिक होती है। मेगा सिटी जो होती है उसकी जनसंख्या कितनी होती है? एक करोड़ से अधिक होती है। अब यहाँ पर बात यह आती है, सर ये मेगा सिटी कहते किसको है, मेगा सिटी होती क्या है? तो भैया मेगा सिटी का मतलब हो गया कि अपने जो मुख्य नगर और उपनगर होते हैं ना, इनको मिलाकर उनकी जनसंख्या अगर कितनी हो, एक करोड़ से अधिक हो, तो उसे अपने मेगा सिटी कहा जाता है। क्लियर है? सेकंड क्वेश्चन की चर्चा करते हैं भैया, आपके सामने है सेकंड क्वेश्चन, सन नगर का प्रयोग किया, मतलब इस इनमें से कौन सा वह व्यक्ति है जिसने सबसे पहले इस सन नगर शब्द का प्रयोग किया था? फेजर कोल है, विलियम है, पैट्रिक गिडीज है या जेफरसन है? तो भैया अपने पैट्रिक गिडीज जो है इन्होंने 1915 ईस्वी में सन नगर शब्द का प्रयोग किया था। अब यहाँ पर बाय चांस मान लो आपको पूछ ले कि सन नगर कहते किसको है, तो भैया सीधा सा ध्यान रखना, जो अलग अलग शहरों के आपस में मिलने से बनता है ना, उसको बोलते हैं सन नगर। मतलब कई शहर आपस में मिल गए और उनसे जो बना वह क्या हुआ, सन नगर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं भैया। तीसरा क्वेश्चन है अपने लंदन किस प्रकार का नगर है? बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, इसका आंसर तो आपको सबको आता होगा। लंदन जो है भैया अपने पतन नगर है, क्योंकि धार्मिक नगर भी ये नहीं है, सांस्कृतिक भी नहीं है, ऐतिहासिक भी नहीं है, तो सीधा सा सिंपल सा आंसर हो गया अपने क्या, पतन नगर। क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं भैया। क्वेश्चन नंबर चार है अपने दो हज़ार छः के प्रारंभ में भारत में कितनी मिलियन सिटी थी? 2006 के प्रारंभ में सैंतीस थी, अड़तीस थी, उनचालीस थी या चालीस थी? देखो सबसे पहली बात तो कि ये मिलियन सिटी होती क्या है। मिलियन सिटी का मतलब हो गया भैया जिसकी जनसंख्या जो है वो कितनी हो, दस लाख से अधिक हो, उसको क्या कहेंगे? मिलियन सिटी। तो भैया 2006 के प्रारंभ में भारत में जो मिलियन सिटी थी उनकी संख्या कितनी थी? चालीस। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं भैया। पांचवा क्वेश्चन है, कई सन नगरों का समूह है, मतलब कई सन नगर जो है उनका समूह है या कई सन नगरों के मिलने से क्या बनता है? मिलियन सिटी बनती है, प्रतिरक्षा नगर बनता है, बड़ा नगर बनता है या विश्व नगरी बनती है? तो भैया ये तीनों ही ऑप्शन अपने क्या है, गलत है। कई सन नगरों का समूह है मिलकर क्या बनता है भैया? विश्व नगरी बनता है। क्वेश्चन नंबर छः की बात करते हैं, निम्न में से मेगा सिटी नहीं है। ये अपने इंडिया के शहर है भैया, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा मेगा सिटी नहीं है। दिल्ली नहीं है, मुंबई नहीं है, कोलकाता नहीं है या भोपाल नहीं है। तो ये भी मेरे ख्याल से लगभग लगभग स्टूडेंट को पता होगा कि अपने भोपाल जो है वो मेगा सिटी की श्रेणी में नहीं आता। क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं भैया। सातवां क्वेश्चन है, अपनी ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक बताइए। देखो भैया, अपने बस्तियां दो प्रकार की होती है, एक तो ग्रामीण बस्तियां और एक नगरीय बस्तियां। अब इन बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हो गए? जैसे पहला और मेन कारक तो अपने दे दे कि वहाँ की भूमि, समझ गए, मतलब भूमि कैसी हो, कृषि कार्य के लायक हो, उपजाऊ हो, दलदली नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा भैया जल आपूर्ति, मतलब जल वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए और भूमि जो है वो एक प्रकार से उच्च भूमि होनी चाहिए। इसके अलावा भैया हमें वहाँ पर आसानी से गृह निर्माण सामग्री उपलब्ध होनी चाहिए। इसके अलावा भैया सुरक्षा है, ये भी क्या करती है, अपने ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करती है। तो जल आपूर्ति है, भूमि है, उच्च भूमि क्षेत्र है, गृह निर्माण सामग्री है, सुरक्षा है, ये सारे बिंदु जो है वो ग्रामीण बस्तियों को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ की चर्चा करते हैं भैया, नियोजित बस्तियां क्या है बताइए। देखो भैया, कुछ बस्तियां तो ऐसी होती है जो ग्रामवासियों के द्वारा स्वतः ही बसाई जाती है, कुछ बस्तियां तो ठीक है, और कुछ बस्तियां ऐसी होती है जो ग्रामवासियों के द्वारा नहीं बसाई जाती। जो बस्तियां ग्रामवासियों के द्वारा नहीं बसाई जाकर सरकार के अधिकृत क्षेत्र में होती है या सरकार के द्वारा बसाई जाती है और सरकार के द्वारा वहां के निवासियों को सभी प्रकार की सुविधाएं प्रदान की जाती है, ऐसी बस्तियां क्या कहलाती है भैया? नियोजित बस्तियां कहलाती है। सभी प्रकार की सुविधाएं, जैसे अपने पानी है, आवास है, ठीक है, इस प्रकार की सुविधाएं जो है वो सरकार के द्वारा ही मुहैया कराई जाए, वो क्या कहलाएगी? नियोजित बस्तियां। सीधा याद रख लो, जो गांववासियों के द्वारा न बसाए जाकर सरकार द्वारा अधिकृत की होती है वह नियोजित बस्तियां कहलाती है।
क्वेश्चन नंबर नौ की चर्चा करते हैं भैया। नौवा क्वेश्चन है अपनी ग्रामीण बस्तियों की कोई दो विशेषताएं और दो समस्याएं बताइए। ग्रामीण बस्तियों की, अब पहले तो बात कर लेते हैं भैया ग्रामीण बस्तियों की दो विशेषताएं। विशेषताएं बहुत सारी है भैया कि ग्रामीण बस्तियां जो होती है उनमें अपने वहाँ के लोग कृषि का कार्य करते हैं, बस्तियों का आकार छोटा होता है, प्राथमिक क्रियाएं ज़्यादा करते हैं, पशुपालन का कार्य ज़्यादा करते हैं। ग्रामीण बस्तियों की क्रियाएं गांव से बाहर तक फैली होती है, वहाँ के लोग जो है वो सामाजिक रूप से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, भूमि के प्रति उनका गहरा लगाव होता है, ठीक है। या ग्रामीण बस्तियाँ जो होती है वो कृषि प्रधान बस्तियाँ होती है। ये तो हो गई अपनी कई विशेषताएं। अब समस्या की बात कर ले तो समस्या में अपने कह सकते हैं कि भैया ग्रामीण क्षेत्रों में अपने जल की कमी पाई जाती है, या फिर जो जल होता है वो दूषित होता है, जिससे कई प्रकार की अपने बीमारियां, हैजा, पीलिया वगैरह ऐसी बीमारियां होती है। इसके अलावा अपने कह सकते हैं कि वहाँ पे कूड़ा कचरा डालने या उनका निस्तारण करने की सुविधा नहीं होती, सड़कें जो होती है वो कच्ची होती है, संचार के साधनों की कमी होती है, रोजगार के साधनों की कमी होती है। ये क्या हो गई अपने ग्रामीण बस्तियों की समस्याएं। तो कोई भी आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग आप दो दो विशेषताएं, दो दो समस्या याद कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं भैया, सन नगर किसे कहते हैं? सन नगर किसे कहते हैं? तो अभी मैंने आपको बताया था भैया कि अलग अलग शहरों के, मतलब एक शहर, कई शहर हो गए भैया, ठीक है, इन अलग अलग शहरों के आपस में मिलने से जो नगरीय क्षेत्र बनता है उसी को क्या कहते हैं? सन नगर कहते हैं। मतलब कई छोटे छोटे शहर है या कस्बे है वो आपस में क्या हो गए, एक प्रकार से मिल गए, तो वो क्या बन गया, एक बड़ा क्षेत्र बन गया, एक बड़ा नगरीय क्षेत्र बन गया, और उसी को अपने क्या नाम दे दिया गया, सन नगर। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करते हैं भैया। ग्यारहवा क्वेश्चन है अपने मिलियन सिटी किसे कहते हैं? विश्व का पहला मिलियन सिटी कब और कौन सा बना? अब सबसे पहली बात तो यह आती है कि सर मिलियन सिटी होती क्या है। देखो सीधा सा ध्यान रख लो, जिसकी जनसंख्या कितनी हो, दस लाख से अधिक हो, जिसकी जनसंख्या दस लाख से अधिक हो, जिस नगर की जनसंख्या दस लाख से अधिक हो या जिस शहर की जनसंख्या दस लाख से अधिक हो, उसी को अपने क्या कहते हैं, मिलियन सिटी कहते हैं। अब बात आती है विश्व का पहला मिलियन सिटी कब और कौन सा बना था। तो भैया जब आपको पढ़ाया था उस समय बताया था मैंने कि विश्व का पहला मिलियन सिटी जो है वो कौन सा बना था, अपने लंदन बना था, और कब बना था, अट्ठारह सौ ईस्वी में। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर बारह है भैया, अदीस अबाबा पर टिप्पणी लिखिए। अदीस अबाबा क्या है भैया, अदीस अबाबा, ठीक है, ये आपको बताना है। देखो अदीस अबाबा कह दो या इसको अपने नया पुष्प या नवीन पुष्प भी कहते हैं। ये वैसे देखें तो अदीस अबाबा है क्या भैया? एक नगर है। एक क्या है? नगर है और इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में, जिसमें अपने अदीस का अर्थ तो क्या होता है? नया, और अबाबा का अर्थ होता है पुष्प या फूल, इसलिए इसको अपने नवीन पुष्प या नवीन फूल भी कहते हैं। और ये किसकी राजधानी है भैया? अपने इथोपिया की राजधानी है। किसकी राजधानी है? इथोपिया की राजधानी है। इसके बारे में और बातें करें तो अपने कह सकते हैं भैया कि यह जो है पूरा नगर पर्वतीय घाटी स्थलाकृति पर स्थित है। ठीक है, यहाँ एक बहुसंख्या विश्वविद्यालय, चिकित्सा महाविद्यालय और कई अच्छे स्कूल भी है। और अपने जिबूती जो है वो अदीस अबाबा रेल मार्ग का अंतिम स्टेशन है। यहाँ पर एक हवाई अड्डा भी है जिसका नाम है बोले हवाई अड्डा। ठीक है, तो इस प्रकार से ये अदीस अबाबा के ऊपर आपको टिप्पणी लिखनी है और यह इथोपिया के मध्य में स्थित है। ये पांच सात लाइन आपको ध्यान रखनी है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं भैया। तेरहवा क्वेश्चन है, अपने नम बस्तियां क्या होती है, इनके प्रमुख लाभ बताइए। अब देखो सीधी सी बात, पहले तो ये बताओ कि नम का मतलब क्या होता है। नम का मतलब आर्द्र, गीली जगह, उसी को तो कहते हैं नम। तो अपने कह सकते हैं कि भैया ऐसी बस्तियां जो जल के समीप पाई जाती है। जल के समीप मतलब जैसे मान लो कोई बस्ती किसी नदी के किनारे, कोई झील के किनारे, कोई झरने के किनारे, तालाब के किनारे पाई जाती है, तो ऐसी बस्तियों को क्या कहते हैं? अपने नम बिंदु बस्तियां कहते हैं। मतलब पानी के पास में जो बस्तियां बसी होती है वो क्या कहलाएगी? नम बस्तियां। अब बात आती है इनके प्रमुख लाभ बताइए। तो सीधी सी बात है भैया, ये बस्तियां कहाँ पर होगी? पानी के पास में होगी, तो इनको जल की जो है वो आपूर्ति हमेशा बनी रहती है, जल की कमी नहीं होती। खेतों के लिए अगर सिंचाई के लिए भी इनको आसानी से जल प्राप्त हो सकता है। ठीक है, और नदियाँ तथा झीलों के आसपास स्थित होने के कारण इनको एक प्रकार से यातायात या परिवहन भी पानी के माध्यम से ये कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर अपने जल पास में होने के कारण जो मत्स्य पालन का कार्य है वो भी आसानी से किया जाता है। तो ये विशेषताएं किसकी हो गई? अपने नम बस्तियों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर चौदह, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक स्वस्थ शहर क्या होता है? भैया डब्ल्यू एच ओ अर्थात वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हिंदी में बोलते हैं अपने विश्व स्वास्थ्य संगठन। तो ये कहता है कि भैया एक स्वस्थ शहर कौन सा होगा? वो होगा जहां पर अपने सभी प्रकार की स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध हो, जहां पर स्थानीय सरकार में आम समुदाय की भागीदारी हो, जहां पर एक प्रकार से स्वच्छ वातावरण उपलब्ध हो, जहां पर सुरक्षा उपलब्ध हो सके, तो ये एक प्रकार से अपने और कहे तो जहाँ पर अपने को सभी प्रकार की जो आधारभूत अपनी आवश्यकताएं हैं वो आपको आसानी से उपलब्ध हो सके, वह शहर जो है वह क्या कहलाएगा? स्वस्थ शहर। मतलब स्वच्छ वातावरण हो, सुरक्षित वातावरण हो, स्वास्थ्य सुविधाएं हो, चिकित्सा सुविधाएं हो, स्थानीय सरकार में भागीदारी हो, आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हो, ये सारी विशेषताएं किसकी होती है? एक स्वस्थ शरीर की होती, शहर की होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रहवा क्वेश्चन है भैया, उपनगरीकरण क्या है? बताइए। उपनगरीकरण, देखो भैया उपनगरीकरण किसे कहते हैं? देखो कई बार क्या होता है, कुछ व्यक्ति जो है वो कोई शहर है, मान लो बड़ा शहर है, विशाल शहर है, आबादी वहाँ की बहुत ज़्यादा है, लोग आसपास में बसे हुए हैं, पास पास में बसे हुए हैं, ठीक है। अब इनमें से क्या होता है, कुछ व्यक्ति मजबूरी में या अपनी इच्छा से इस शहर के बाहरी हिस्से पर, मतलब मेन सघन जो बसा हुआ शहर है उसको छोड़कर थोड़ा सा बाहर की तरफ अगर जाकर निवास करने लग जाए या वहाँ पर जाकर बसने लग जाए और वहाँ पर जो प्रक्रिया प्रारंभ होती है उसी को कहते हैं भैया उपनगरीकरण। मतलब मेन क्षेत्र जो है, मेन कस्बा जो है, मेन बाजार जो है, जहाँ पर सघन बसा हुआ क्षेत्र है उसको छोड़ दो। जैसे बात करें भैया अपने जितने भी जिले हैं भैया, उन जिलों में आपने देखा होगा बाईपास निकलती है, हर शहर से क्या निकलती है? बाईपास निकलती है। तो अब जो मेन सिटी का एरिया है उस सिटी के एरिया को छोड़ दो और आप बाईपास के आसपास में जाकर बस जाओ। अब ये लोग या तो मजबूरी में छोड़ते हैं, कुछ लोग जो है वो खुला स्थान पसंद करते हैं, स्वच्छ वातावरण, स्वच्छ हवा लेना चाहते हैं, इस कारण से छोड़ते हैं। वहाँ पर उनको आसानी से रहने से रहन सहन की अच्छी सुविधाएं उपलब्ध होती है, ठीक है। तो इन्हीं को अपने क्या कहते हैं भैया, उपनगरीकरण की प्रक्रिया कहते हैं। मतलब मेन शहर को छोड़कर उससे थोड़ा सा दूर जाकर बस जाना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं भैया। सोलहवां क्वेश्चन है, अपने प्रशासनिक नगर किसे कहते हैं? प्रशासनिक नगर सीधा सा ध्यान रख लो भैया, जो देश की राजधानी होती है, क्या होती है? जो देश की राजधानी होती है, जहां पर सभी प्रकार के प्रशासनिक मुख्यालय होते हैं, उसे ही अपने क्या कहते हैं? प्रशासनिक नगर कहते हैं। अब देश की राजधानियां कौन सी है, क्या है, वो आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। जैसे अपने भारत का प्रशासनिक नगर कौन सा हो गया? नई दिल्ली हो गया, ठीक है। इथोपिया का जैसे अभी मैंने आपको बताया राजधानी कौन सी है? अदीस अबाबा। तो ये क्या हो गए भैया? अपने प्रशासनिक नगर, मतलब जहाँ पर केंद्र के केंद्र सरकार जो होती है उसके प्रशासनिक कार्यालय होते हैं, उनको कहते हैं प्रशासनिक नगर। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करते हैं भैया, भारत की उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना, कौन सी जनगणना की बात है? उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना में नगरीय बस्तियों के लिए निर्धारित मानदंड बताइए।
तो भैया नगरीय बस्तियां कौन सी होगी उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना में? पहले मापदंड तो ये था कि वहाँ का जनसंख्या घनत्व कितना होना चाहिए, 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होना चाहिए कम से कम। दूसरी बात भैया वहाँ पर पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक व्यक्ति जो है, 75 परसेंट से अधिक व्यक्ति जो है वो गैर कृषि कार्यों में होनी चाहिए। तीसरी है भैया वहाँ की आबादी कम से कम कितनी होनी चाहिए, पाँच हजार होनी चाहिए। तथा उस नगर में एक नगर पालिका, छावनी बोर्ड या अपने कह दे कॉरपोरेशन होना चाहिए। ये क्या है भैया, अपने नगरीय बस्तियों के लिए निर्धारित मानदंड है अकॉर्डिंग टू उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अंतिम क्वेश्चन है भैया ये आपके अठारहवां क्वेश्चन। अठारहवां क्वेश्चन है अपने आकृति के आधार पर बस्तियां कितने प्रकार की होती है। आकृति के आधार पर, तो भैया आकृति के आधार पर बस्तियां दो प्रकार की होती है। एक तो होती है संहत बस्तियां और दूसरी जो होती है उनको कहते हैं अपने प्रकीर्ण बस्तियां। अब संहत बस्तियां और प्रकीर्ण बस्तियां कौन कौन सी होती है, इनमें आपको अंतर भी पूछ सकते हैं, ध्यान रखना। संहत बस्तियां तो कौन सी होगी जिनमें मकान जो है वो पास पास में होते हैं, नज़दीक होते हैं, वो तो संहत बस्तियां हो गई। और जिनमें मकान दूर दूर होते हैं वो कौन सी हो गई, प्रकीर्ण बस्तियां हो गई। संहत बस्तियों में जो व्यक्ति रहते हैं वो आपस में मिलजुल कर रहते हैं, सभी समाज या समुदाय के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं, जबकि इनमें इतना मेल मिलाप नहीं पाया जाता। ठीक है, इनमें लोगों में आपसी संपर्क बना रहता है, इनमें आपसी संपर्क नहीं होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से अपने दो चार कोई भी विशेषताएं जो है वो आप इनकी कर सकते हो। ओके भैया, तो ये थे अपने ज्योग्राफी का जो अपने दसवां पार्ट है, भूगोल की फर्स्ट बुक का दसवां पार्ट Maanav Basti, इसके अपने अट्ठारह महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इन अट्ठारह में से भैया सात आठ क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछे भी जा चुके हैं। अतः जब भी आप इस पाठ को तैयार करो तो कम से कम आपको इन क्वेश्चंस को ज़रूर से तैयार करना है। ठीक है भैया, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। That's all.